नमस्कार, आप देख रहे हैं स्पेशल कवरेज न्यूज और मैं हूं आपके साथ शिव कुमार मिश्रा। उत्तर प्रदेश में आज सबसे परेशान अनुदेशक नजर आ रहा था। पिछले नौ वर्षों से वो स्थानांतरण की प्रतीक्षा कर रहा था। स्थानांतरण का आदेश जारी हो गया, लेकिन इस स्थानांतर स्थाना, इस स्थानांतरण के आदेश से आधे अनुदेशक खुश तो आधे नाराज नजर आ रहे थे। खेमे दो बन चुके थे, पहले भी कई खेमे थे, अब आधे स्टे के लिए लालायत हैं, आधे स्टे रोकने के लिए लालायत हैं। लेकिन इस ट्रांसफर आदेश में जो एक बड़ी गूढ़ रहस्य छिपा हुआ है, ये कोई अनुदेशक नहीं समझ रहे। इससे पहले आपके रिन्यूअल पर हेडमास्टर आपको प्रताड़ित करते थे। आज ये बात साफ हो चुकी थी कि जहां सौ बच्चे नहीं होंगे उस अनुदेशक को दूसरे विद्यालय भेज दिया जाएगा, लेकिन उसका जो कार्यकाल है वो सुरक्षित बच जाएगा, वो अपना जीवन सुरक्षित बचा लेगा। मुझे नहीं मालूम उसे क्या मानदेय मिलता है, मुझे नहीं मालूम कि वो किस लिए जॉब कर रहा है, लेकिन उसका जॉब सुरक्षित हो रहा था। पिछले कई वर्षों से लगातार अनुदेशक इसकी मांग कर रहा था और लगातार अधिकारियों से बातचीत करके इस मुद्दे का हल निकाला जा रहा था। इस हल का ये सार है कि आज जहां सौ बच्चे से कम है वहां ऑटोमेटिक ट्रांसफर की व्यवस्था लागू कर दी गई, एक शिल्प जारी हो गई। लेकिन इसमें बड़ा रोल उन स्कूलों के हेडमास्टर का रहा है जिन्होंने पूरी संख्या पोर्टल पर दर्ज नहीं की है। कई अनुदेशकों के देर रात से अब तक फोन आए, उन्होंने कहा कि सर मेरे विद्यालय में पूरी थी अनुदेशक की बच्चों की संख्या सौ, लेकिन मेरे पोर्टल पर छियासी बच्चे चढ़े थे, चौदह बच्चे, दस बच्चे, आठ बच्चे किसी कारण से प्रधानाध्यापक ने पोर्टल पर नहीं चढ़ाए थे, इसलिए मेरा नाम मेरा विद्यालय लिस्ट में आ गया है। हमने उन्हें बड़ी संजीदगी से समझाया कि वो बच्चे चढ़वाइए, एबीएसए से एक रिपोर्ट बनवाइए और वो रिपोर्ट सबमिट कर दीजिए। उसके बाद एबीएसए उस रिपोर्ट को सबमिट कर देंगे अगर, तो आपका विद्यालय सुरक्षित हो जाएगा, आपका पद सुरक्षित हो जाएगा। लेकिन इसको बड़ी गहनता से समझने की जरूरत है कि आज सौ बच्चों की बाध्यता से जो आपको हटा दिया जाता था, आपका बेदखली हो जाती थी, आपका जॉब चला जाता था, इस आज के ट्रांसफर आदेश से अब वो नहीं जाएगा। पहला पॉजिटिव कदम इस ट्रांसफर के आदेश में। दूसरा, मेरे साथ एक जिले से लगातार कई अनुदेशकों का फोन आया, वहां के लगभग 25 से 30 लोग जो हैं वो बुरी तरीके से प्रताड़ित हैं। वो इधर से उधर जाएंगे, जो 20 किलोमीटर के दायरे में थे वो 50 किलोमीटर, लेकिन वह वो लोग कह रहे हैं कि इस पर स्टे लिया जाए। लेकिन क्या आपने ये सोचा है, पिछले कई वर्षों से मांग कर रहे उन अनुदेशकों को जिनको 80 80 70 70 किलोमीटर जाना पड़ रहा था, वो वापस अपने घर आ रहे हैं। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि इस मसले पर अब अनुदेशक दो खेमों में बढ़ चुका है। एक खेमा चाह रहा है कि ये ट्रांसफर पोस्टिंग की व्यवस्था परिपूर्ण हो जाए, उसके बाद स्टे लिया जाए, लेकिन स्टे बाद में लेने से क्या वो स्टे प्रभावी रहेगा, क्या फिर उनके ट्रांसफर वापस होंगे, मुझे नहीं मालूम। ये कोर्ट की प्रक्रिया है, लेकिन एक बात साफ है कि किसी का फायदा तो किसी का नुकसान होता है, ये तो बात निश्चित है। ट्रांसफर पोस्टिंग आज उन सभी विद्यालय पर लागू हो गई है और शायद जहां तक मेरा अनुमान है कि इस पूरी क्लियर भी है किन किन विद्यालयों में हटने हैं अनुदेशक, कहां कहां सरप्लस हैं, कहां भेजे जाने। तो मैं अनुदेशकों से सिर्फ एक ही अपनी बात कहना चाहूंगा कि जो भी काम करें बेहद संजीदगी से करें, सोच समझकर करें। अगर आप कोई भी आगे कदम बढ़ाएंगे तो उससे बहुत बातें निकलती हैं। आज हो सकता है कि आज आपको मेरी बात खराब लग रही हो और कल अच्छी लगे। मैं लगातार आपको ये समझाने का प्रयास करता हूं कि आप कोई भी कदम उठाओ, चाहे वो कोर्ट जाने का, चाहे वो शिकायत करने का। मुझे लगता है कि सबसे अच्छी बात यह है कि जिन जिन अनुदेशकों को परेशानी इस सब कार्यक्रम से आ रही है और वो जहां हैं वहां उनके सौ बच्चे पूरे हैं, तो वो अधिकारियों से मिलकर अपना इस समस्या का समाधान कर सकते हैं। और अधिकारी भी इसमें पूरा इंटरेस्ट दिखाएंगे कि ऐसे बच्चे, ऐसे विद्यालय सुरक्षित किए जाएं जहां इस तरीके की घटनाक्रम है। मैं लगातार देख रहा हूं आप सबको, आज देर रात से जितना आप जब से आदेश आया है तब से प्रत्येक अनुदेशक परेशान है। कई लोग रात भर नहीं सो सके हैं, वो रात भर यही सोचते रहे कि आखिर होगा क्या। मैं आपको बिल्कुल साफ शब्दों में बता रहा हूं कि आप सब जगह सुव्यवस्थित भी होंगे, जल्द आपको सत्रह हजार रुपया भी मिलेगा और ऊपर वाले ने चाहा, मां भगवती की कृपा रही तो जल्द ही आप नियमित भी किए जाएंगे। मेरा जहां तक आंकलन है कि डॉक्टर राजाराम त्रिपाठी ने जिस तरीके से प्रधानमंत्री कार्यालय से मुलाकात के लिए लगातार जिक्र किया है, बातचीत की है, तो उससे लगता है कि सार्थक परिणाम जल्दी आएंगे। वो चाहे अनुदेशक हो चाहे shikshamitra हो, दोनों के लिए प्रयासरत हैं कि इन दो लाख परिवारों के लिए क्या किया जाए। आज आपको मालूम है केंद्र सरकार ने किसानों की उग्र मांग को देखते हुए आज एमएसपी बढ़ा दी है। जिन फसलों पर नहीं एमएसपी थी उन पर आज लागू की गई है। आप मांग करते रहिए, मांग हौसले से करते रहिए, आपकी मांग मानी जाएगी। क्योंकि ये दौर दूसरा है, वो दौर दूसरा था, वो उत्तर प्रदेश का दौर था, ये केंद्र का दौर है और केंद्र का दौर इस समय बड़ा ऊहापोह में है। आज आपको मालूम है कि किसान संगठन पहलवानों के साथ आ चुके थे, अनुदेशक शिक्षा मित्रों के साथ भी किसान संगठन जल्दी आ रहे हैं। हो सकता है कि जल्द ही इस पूरे आपके घटनाक्रम में राकेश टिकैत का भी बयान आ जाए, तो मैं मानता हूं कि आपके आंदोलन को और बड़ी गति मिलेगी। हो सकता है कोई और बड़े संगठन भी आपके साथ आ जाए। मैं मानता हूं कि आपको न्याय मिलना अब जल्द है, लेकिन न्याय कब मिलता है? जब लोग एकत्रित होते हैं। पहलवानों ने अपनी हिम्मत और हौसला दिखाया था, थोड़े से पहलवान थे, उन्होंने पूरे देश को अपने साथ मिला लिया।
आप दो लाख लोग हो, आपके साथ तो पूरा विश्व जुट जाएगा अगर आपने एकता दिखा दी। आपको न्याय मिलने से कोई नहीं रोक पाएगा। आप तो अपने खुद के नुकसान कर रहे हैं, आप एक दूसरे से सवालात कर रहे हैं, आप किसी के साथ कदम से कदम मिला के जाने को तैयार नहीं है और आपको कदम से कदम बिना मिलाए कोई न्याय देने वाला नहीं है, कोई आपके साथ आने वाला नहीं है। मैं फिर आपसे वही अपील करूंगा कि आप जल्द से इस घटनाक्रम जो हुआ है पूरा आदेश पढ़ें, समझें, उसके बाद ही आगे की बात करें। अगर कुछ लोगों को ये समस्या आ रही है तो आप अपने अपने नेताओं से, मैं तो सबसे अपील करता हूं, पूरे प्रदेश के अनुदेशकों से अपील करता हूं, प्रदेश के सभी उन प्रदेश अध्यक्षों से भी अपील करता हूं कि आप भी, अभी भी मौका है, सब संगठन एक हो जाइए अनुदेशक को न्याय दिलाने के लिए और अनुदेशक की भलाई के लिए। सब लोग एक मंच पर आ जाएं। कोई बड़ा होता है ना कोई छोटा होता है, कोई न मझला होता है ना कोई अलग होता है। अगर हम सब मिलकर आएंगे, जो भी प्रदेश अध्यक्ष हैं, जो भी प्रदेश के कार्यकारिणी जिनकी भी बनी है, आइए सब मिलकर इस अनुदेशक की लड़ाई को लड़ा जाए और जीता जाए। मैं देख रहा हूं लगातार अनुदेशक परेशान है, लगातार अनुदेशक फोन किए जा रहा है, हमारा क्या होगा, क्या होगा, आपका होगा क्या? पहले आपको जो रिलीफ मिला वो ये मिला कि जहां सौ विद्यालय के चलते आपका जॉब चला जाता था वो रोका। आज जहां सौ बच्चे हैं वो अपने अगर प्रयास कर लेंगे, अपने अधिकारी एबीएसए और हेडमास्टर से मिलकर बच्चे पूरे करके दिखा देंगे, क्योंकि मार्च के अप्रैल के महीने में जो गिनती ली गई है तब तक बच्चे स्कूल से जा चुके होते हैं, जिनकी कक्षा आठ की पढ़ाई पूर्ण हो जाती है वो नए स्कूल में चले जाते हैं, अपना टीसी ले जाते हैं और नए बच्चों का एडमिशन विधिवत हो नहीं पाता है, क्योंकि नए जो एडमिशन होते हैं उनका बाकायदा मई में एडमिशन हो पाता है। तो तीस अप्रैल तक का ये जो काउंट लिया गया है उस समय बहुत स्कूलों में बच्चों की कमी रहेगी, उसी से ये पूरी लिस्ट। और मैं लगातार आपसे कह रहा था कि अपना अपना डेटा सुरक्षित रखिए, अपना अपना पूरी व्यवस्थाएं सुचारू रखिए, तभी कुछ हो पाएगा। रामनिवास जी, बिल्कुल मैं आपकी बात समझ रहा हूं कि जिलाध्यक्ष नहीं सुनते हैं और ये बात आप बिल्कुल लगातार कहिए, आप जिस नेता के साथ हैं उस नेता को मैसेज करिए, जिलाध्यक्ष आपको क्यों निकाल देंगे। आ, अब जहां एक तबका चाह रहा है, मैं सबको देख रहा हूं, जहां एक तबका देख चाह रहा है कि ट्रांसफर हो जाए, वहीं दूसरा तबका इस पर रोकने के लिए लगा हुआ है। तो मैं जहां तक समझ रहा हूं, कोई भी निर्णय करें अनुदेशक, कोई भी निर्णय ले, सोच समझ के ले और सोच समझ के ही आगे बढ़े, क्योंकि बिना सोचे जल्दबाजी में उठाया गया कदम कभी-कभी खुद के लिए नुकसानदायक साबित हो जाता है। सब लोग विचार करें, अगर इस ट्रांसफर आदेश से कुछ लोगों का, मतलब हजार की संख्या से भी कम लोगों का नफा नुकसान नहीं हो रहा है और जहां तीन हजार चार हजार लोगों का फायदा हो रहा है, तो प्लीज एक बार उनकी बात समझिए। हालांकि आप सब स्वतंत्र हैं, जो करेंगे, लेकिन अगर कुछ लोगों का नुकसान हो के ज्यादा लोगों का फायदा हो रहा हो तो आप जरूर इस पर फोकस करें, ताकि जो परिवार पिछले नौ वर्ष से पीड़ित थे दूर दूर जाकर, वो अगर वापस हो रहे हैं तो उनकी, मेरे पास रायबरेली और अमेठी का मैटर मुझे बिल्कुल याद है और मैंने ये अधिकारियों के समक्ष रखवाया है, रखा है। मुझे उम्मीद है कि उनके पास भी कोई रास्ता निकला होगा। हालांकि मेरी अभी उन किसी ऐसे व्यक्ति से बात नहीं हो पाई है और जब बात होगी तो मैं जरूर करूंगा। मुझे आज भी याद है कि अमेठी और रायबरेली के जो आपसी जिला बदलने पर ऐसे करीब पंद्रह बीस विद्यालय, पंद्रह बीस अनुदेशक हैं जो फंसे हुए हैं दोनों जिलों के बीच में, तो मुझे लगता है कि उन्हें भी कुछ न कुछ फायदा होना चाहिए। वहीं लगातार अंतरजनपदीय ट्रांसफर को लेकर महिलाओं का आज भी फोन आ रहा है। मुझे उम्मीद है कि हो सकता है अभी अंतरजनपदीय का भी आदेश आ जाए, क्योंकि आदेश नई तबादला नीति के तहत जून तक के लिए मुख्यमंत्री ने सभी विभागों को आदेश जारी कर दिए हैं। तो मैं ये चाह रहा हूं कि आप सब लोग अगर एक आदेश पर बात करेंगे क्या किया जाए, तो एक बार फिर सरकार से बात की जा सकती है कि क्या, किस तरीके से राहत दिलवाई जाए, क्या किया जाए। सबसे पहले मैं उन सभी अनुदेशकों से अपील जरूर कर रहा हूं कि आप अपने विद्यालय में अपनी संख्या मैनेज करिए। अगर आपके विद्यालय में आपकी संख्या सौ है, सौ प्लस है और वो किसी तरीके से तीस अप्रैल को नहीं थी तो उसे पूर्ण कराइए और पूर्ण करा के एबीएसए को से रिपोर्ट लगाइए तो पोर्टल पे दिख लगे, दिखने लगेगी। और हो सकता है कि आपका नाम जब वहां आप अपनी संख्या दिखाएंगे या दर्ज करेंगे तो आप रोक दिए जाएं। ऐसे से भी कई विद्यालयों के अनुदेशक साथी वहीं के वहीं रुक जाएंगे। लेकिन इसकी डिटेल समझने की और बहुत जरूरत है। और लगातार जिन अनुदेशकों को दिक्कतें आ रही हैं वो अपने अधिकारियों से भी बात कर सकते हैं, अपने अधिकारियों से बातचीत भी कर सकते हैं। लेकिन सवाल खड़ा हो जाता है कि आखिर ऐसे कब तक क्या होता रहेगा। तो मैं तो बस आप सबसे यही कहूंगा कि जो भी करें वो बड़ा सोच समझ के करें। स्टे या कोर्ट जाने का रास्ता हमेशा खुला होता है और कोई भी बंदा इन सभी अनुदेशकों में से कोर्ट जा सकता है। लेकिन शायद मुझे जहां तक अनुमान है ट्रांसफर पोस्टिंग में या तो कोई संगठन याचिका डाले, वरना अकेले अकेले ही लाभ मिलेगा और सरकार आपको उनके मतलब का आदेश होगा तो सबको रोक देगी, उनके मतलब का आदेश नहीं होगा तो एक को लाभ दे देगी। ऐसे में जो भी करें वो बड़े सोच समझ के कदम उठाएं ताकि ना किसी का नुकसान हो, अगर फायदा ना हो तो किसी का नुकसान भी ना हो। कई लोग इस बात को लेकर रो रहे हैं कि सर पहली बार ट्रांसफर मिला है, मुझे पड़ोस के स्कूल में आने का मौका मिलेगा, सर इसे रोकिए। तो मेरा तो सिर्फ एक ही काम है कि इसमें लाभ और हानि देखकर कदम उठाएं। ये सब चलता रहेगा, जीवन का खेल है और ये हमेशा खेला जाता रहा है और होता रहेगा।
घबराएं ना। जब अंधकार छटने को होता तो लगातार कई तरीके के प्रेशर आते हैं। ये प्रेशर आपका इस समय बन चुका है। अगर आपने मेरा साथ दे दिया तो निश्चित तौर पर आपका अपना जीवन सुरक्षित हो जाएगा, ये मेरा मानना है। तय आप करेंगे। अभी हमारे साथ आदरणीय सुरेंद्र दुबे जुड़ चुके हैं, हम उनका स्वागत करते हैं और अभिनंदन करते हैं। शायद उनका कुछ भी, उनका भी नेटवर्क इशू कुछ दिख रहा है, तो जल्द फिर वो हमारे सामने हाजिर होंगे। तब तक मैं आपको बताता हूं कि जल्द ही अनुदेशकों के ऊपर मंडरा मंडरा रहे ये काले बादल शायद हट जाएं। मैं पक्के तौर पर अभी नहीं कह सकता, क्योंकि मैं तभी पक्के तौर पर कोई खबर देता हूं जब उस खबर का कुछ आकलन होता है। अभी आकलन नहीं हो पा रहा है, लेकिन मुझे लग रहा है ऐसा कुछ प्रतीत इसलिए हो रहा है कि लगातार सरकार कई कदम कामों पर आगे आ रही है।